विगपॉंग 16 के घर में अंकित गुपता कैप्टिन क्या बने अलग ही बवाल खड़ा हो चुका है शो में बार बार जिस तरह से अंकित को टारगेट किया जाता है उससे अब जनता और स्टार्स ने शो के मेकर्स पर ही सवाल उठाने शुरू कर दिये हैं स्टार्स और जनता ये तक कह रहे हैं कि मेकर्स जान बूच कर अंकित को टारगेट करने पर तुले हैं इसलिए बार बार उन्हें ताने मारे जाते हैं ये बवाल तब और ज्यादा गर्माया जब बिग बॉक्स ने अंकित को लेजी कैप्टन बताया और जेल वाला टास्क दे जिसके बार बिग बॉक्स ने अंकित के डिसीजिन पर ही सवाल खड़े कर दिए जो कि शो में पहले किसी भी कैप्टन के साथ नहीं हुआ इसके बाद खुद अंकित ने भी शो के दौरान इस बात कर जिकर किया कि ये टास्क बिग बॉक्स ने बनाया ही ऐसे हैं जिस से साम गुपता शो के मेकर से इस कदर खफा है कि ट्वीटर पर तो स्टॉप टार्गेटिंग अंकित खुब ट्रेंड तक कर रहा है तो वहीं अब स्टार्स भी मेकर्स को स्लैम कर रहे हैं देखे ज़रा इन ट्वीट्स को मनु पंजाबी लिखते हैं बिग बॉस के 16 एर्स की हिस्ट्री में कभी बिग बॉस ने ऐसे संचालक के डिसीजन को सही या गलत नहीं बताया है राउन कौन जीता है एन और अंकित गुपता के लिए ये एक्स्ट्र एफट क्यों नॉट ड़न भाई गोहर खान ने तो बैक टुबैक कई ट्वीट्स की अपने एक ट्वीट में उन्हों ने रिखा कारिय के स्टार्ट के अनुसार तो बहुत सारे टास्क में संचालक ने अपनी मनमानी चलाई है कभी तो बिग बॉस ने ऐसा जज़्जमेंट पास नहीं किया था तो अपने दूसरे ट्वीट में वो लिखती है इसके पहले के संचालक सारे के सारे अन्फियर थे और ग्रूप आफ निमरित, शिव अन्डे रेस्ट अफ दा मन्डली इस आल्वेज अन्वेज अन्फियर इन टास्क और नाउ दे क्लेम दा सेंग तो यहीं बिग बॉस के एक्स कंटेस्टन रह चुके एंटी कुमार ने लिखा वाई बिग बॉस सिक्स्टन गेटिंग इन्वाल्ड विद अंकित गुपता संचालन जब मन्डली अन्फियर हो रहे थे तब चुप क्यूं थे विल शो के बीते एपिसोड से अंकित के फेवर में लोग आ खड़े हुए हैं स्टार्ट्स भी बिग बॉस के मेकर्स पर सवाल उठा रहे हैं और उन्हें ट्रोल कर रहे हैं ऐसे में अब देखने वाली बात तो यह है कि क्या आने वाले दिनों में भी बिग बॉस अंकित को लेकर ऐसा ही रवया अपनाएंगे या फिर गेम अलग तरीके से यूटर्ण लेका विल आप इस पूरे मुद्दे पर क्या कुछ कहना चाहेंगे शेर कीजिएग अपनी उपीनियन हमारे साथ नीचे कॉमेंट सेक्शन में